जो डॉक्यूमेंट्स है, पासपोर्ट है, सारे डॉक्यूमेंट्स, सारा पेन ड्राइव में पूरा डॉक्यूमेंट, जो भी वेबसाइट कैसे बनी।
इसमें दिल्ली के और एटा के लोग माने प्रकाश में आए हैं। हुआ ये कि इन लोगों ने एक बार एक वेबसाइट से वैकेंसी निकाल करके लोगों की परीक्षा भी कराई Allahabad में और जगहों पे, और उसमें इन्होंने पचास लाख लगभग ठगी की और उस परीक्षा का कुछ पता नहीं चला। लोगों ने परीक्षा दी और लोग सोचे लड़के लोग कि हमारा सिलेक्शन नहीं हुआ। लेकिन इन्होंने क्या किया, बड़े स्तर पर फ्रॉड करने के लिए माध्यमिक शिक्षा चयन बोर्ड की वेबसाइट को लिया और उसमें ई यू पी जो हमारा माध्यमिक शिक्षा चयन बोर्ड की वेबसाइट है वो है U P S E double S B, U P service education selection service board. इसका फ़ायदा लेके ई निकाल दिया और U P S S S B, U P S S S B dot org, org होता है, लोग सोचते हैं कि ये ये सरकारी वेबसाइट है, लेकिन इन्होंने इस वेबसाइट के माध्यम से चौबीस हज़ार एक सौ अठहत्तर पदों के लिए विज्ञापन निकाला और लोगों से ये कहा कि पाँच सौ रुपये जमा करिए, आपका फॉर्म भरिए डिजिटली और फिर आपकी परीक्षा होगी इतने पदों के लिए। लेकिन जैसे ही माध्यमिक शिक्षा चयन बोर्ड को ये पता चला, उन्होंने कर्नलगंज थाने में एक अभियोग पंजीकृत कराया और उन्होंने साइबर की मदद ली, तो ये वेबसाइट बंद कर दी गई, जिससे एक ही हज़ार लोग पैसा दे पाए थे और ये रुक गया। दो लाख चौदह हज़ार रुपये जमा हो पाए थे इनके पास। और फिर जब इसके तह में गए कि ये किसने बनाया, तो पता करते रजिस्ट्रार जो वेबसाइट होते हैं उनसे पता किया गया, फिर किसने बनाया उसको पता किया गया। फिर इसकी जो सबसे बड़ी बात है कि बनाने वाले कहीं प्रकाश में आए, उन्होंने दूसरे की सूचना, वो ये सोच रहे थे कि हम दूसरे का नंबर डालेंगे, दूसरे का फोटो डालेंगे, दूसरे की I D डालेंगे, लेकिन उस व्यक्ति ने बताया कि हमने नहीं बनाया। फिर ये हुआ कि आखिर इसने बनाया किसने, तो हम लोग तह तक जब गए तो सही मायने में एक अंतर्राज्यीय गिरोह के लोग, दो लोग पकड़े गए हैं, जिन्होंने दूसरे की सूचना पर दे करके एक सरकारी वेबसाइट के माध्यम से फ्रॉड करने का प्रयास किया था। और ये मैं आपके माध्यम से ये कहना चाहूँगा कि जो भी छात्र नौकरी के लिए आवेदन करते हैं वो ये वेरीफाई कर लें कि पैसा जमा करने से पहले कि जहां वो पैसा दे रहे हैं वेबसाइट के माध्यम से वो सही वेबसाइट है कि नहीं। जनरली उसका फुल फॉर्म देख लें, उस वेबसाइट को जाके गूगल पे सर्च कर लें कि इसका क्या मतलब है। उस पर अगर उससे मिलती हुई कोई सरकारी वेबसाइट उसके कॉल नंबर से उससे वेरीफाई कर लें क्या वैकेंसी निकली है कि नहीं, क्योंकि इस तरह से नौकरी का झांसा दे करके लोगों को चीट करने का एक नया तरीका प्रकाश में आया है। तो मैं आपके माध्यम से कहूँगा अलर्ट होने की ज़रूरत है, अपना पैसा लगाने से पहले चीज़ों को वेरीफाई करने की ज़रूरत है। एक बार और भी एक परीक्षा करा करके लगभग पचास लाख की ठगी की थी और इनका मन लग गया था और इनको ये मालूम चल गया था कि अब बड़ा, चूँकि सरकारी और चौबीस हज़ार में एक लाख लोग भर देंगे और हम और एक लाख में पाँच हज़ार माने पर ये पाँच सौ पाँच करोड़ रुपए का फ्रॉड हो जाएगा जी।
वो कमाने के बाद इनका मनोबल बढ़ गया था।
छोटे ही परीक्षा कराने के बाद, अच्छा लड़के ये करते हैं, ये सोचते हैं कि परीक्षा दी है उनका रिजल्ट नहीं आया, लेकिन उनको नहीं मालूम कि जहाँ परीक्षा दी वो परीक्षा है ही नहीं। तो ये एक बहुत नौजवानों को, जो नवयुवक हैं, जो नौकरी की तलाश में हैं, उनको सतर्क रहने की ज़रूरत है जी।